तो पिछले वीडियो के आधार पर मैं सोच रहा हूँ कि इस बार का जो आज वाला अभी वीडियो आप देखने वाले हैं ना, इसके अंदर भी कुछ नए तरीके का सवाल बता दे रहा हूँ। बोर्ड एग्जाम में आए चाहे ना आए, लेकिन आपको आना चाहिए। आपको आएगा तो आप बोर्ड एग्जाम में भी वाहवाही लूट लोगे या किसी अदर एग्जाम में भी वाहवाही लूट लोगे। सवाल समझ में आए तो दिल को तसल्ली होती है, तसल्ली पाओगे तो कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। दूसरे सवाल में ये मेथड अप्लाई करके तीसरे चौथे सवाल को भी तोड़ सकते हो। क्लियर? तो भाई अब शुरू करते हैं। ज़्यादा डरावना सवाल है लेकिन बहुत ही आसान है। देखिए क्या है, ध्यान से देखिए। दिया कि y बराबर cos inverse one minus x की power two n upon one plus x की पावर टू एन। ये टू और एन है, एन, एन फॉर नंबर। अरे भाई, तो d y by d x का मान ज्ञात करिए या avkalan करिए। हम्म, तो कौन स्टूडेंट ऐसा है जो इस सवाल को देख कर के कंफ्यूज हो रहा है? लगभग लगभग सारे लोग होंगे, एक दो को छोड़कर। लेकिन भाई डरने वाली बात नहीं है, मैं हूँ तो आपके पास कॉन्फिडेंस जाएगा, विश्वास के साथ आप समझ जाओगे। बस इस बात पर भरोसा रख के वीडियो को अंतिम तक वॉच करो। आफ्टर that comment करके आप मुझे बताना कि वीडियो आपको कैसा लगा, ज़रूर आप रिप्लाई करिएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं इसके SOLUTION की प्रक्रिया। बट उससे पहले एम SOLUTION से जुड़ने के लिए, पेड कोर्स में आने के लिए, अच्छे नंबर पाने के लिए इस मोबाइल नंबर पे कॉल कीजिएगा। एक बार सिर्फ इतना देना है और उसी में पूरा कंप्लीट math पढ़ लेना है। ज़्यादा इसके बारे में बात नहीं, इसके बारे में बात होगी। तो देखो चेला, मेरा एक लॉजिक है। क्या लॉजिक है कि इस तरह के सवाल जो आपको अभी यहाँ डिस्प्ले हो रहे हैं, तो जो ये समझ लो ये कोष्टक है ना, तो ये कोष्टक नहीं है, ये समझो एक घर है। ये क्या है? एक घर है। दोनों मेरे दोनों हाथ के बीच में एक मकान है। मकान के अंदर जो भी लोग हैं वो फैमिली मेंबर है। और बाहर ये बुढ़ऊ चाचा है। मकान के बाहर ये कौन है? बुढ़ऊ चाचा है। इसका मतलब हुआ ये बुढ़ऊ चाचा का अंदर परिवार है, बुढ़ऊ चाचा का ही नाती पोता बेटा खानदान है ना, इसी का खानदान है अंदर, काश का ही अंदर खानदान है, काश ही अंदर है, एक तरह से काश ही अंदर है, एक तरह से काश ही अंदर कोष्टक के अंदर मौजूद है। तो इसका मतलब हुआ कि मुझे ऐसा कुछ यक्स का वैल्यू मानना है कि लास्ट में जाते जाते वो काश का ही सूत्र बने। कैसे पता चला कि काश का ही सूत्र बनाना कंपलसरी है? क्योंकि इसके बाहर जो है काश, ये बता रहा है कि तुम कुछ भी करो लेकिन अंदर काश का ही सूत्र बनाना। ये कहता है कि कुछ भी मान के लगाओ लेकिन अंतिम में यही आना चाहिए, काश ही आना चाहिए, काश।
तो हम x बराबर टेन थीटा मान सकते हैं, लेकिन कैसे? पहले इसकी शकल को शुद्ध करिए, अशुद्ध शकल है, बताता हूँ। वन माइनस एक्स की पावर एन ऐसे लिख सकते हो, टू एन को ऐसे भी लिख सकते हो, दो का एन में गुणा होगा, ये भी तो टू एन है ऐसे। अब देखो वन माइनस इतने का स्क्वायर बटे वन प्लस, यहाँ प्लस रहेगा, ठीक है, वन प्लस इतने का स्क्वायर, एक्स की पावर एन को कास सॉरी टेन थीटा मान लेंगे, क्या मानेंगे? टेन थीटा। तो क्या होगा? ठीक ठीक है, मेरी बेटी देखिए ये बना के लाई है, पेंसिल में इरेजर चुभा दी है, ला के दे रही है, दिखा दिया हूँ, जाओ। तो y बराबर cos inverse one minus x की पावर एन की जगह पर टेन रखेंगे और ये स्क्वायर इसके ऊपर लगा देंगे, ऐसे नीचे भी हो जाएगा, है। अब इस बड़ा वाले ब्रैकेट के अंदर कौन है? यही है, यही कास। बड़ा वाले ब्रैकेट के अंदर जो भी है उसका फार्मूला कास दो थीटा होता है। तो y बराबर कास इनवर्स कास दो थीटा, ठीक है। हमें तो पूर्व ज्ञान था, मुझे मालूम था कास दो थीटा का सूत्र होता है वन माइनस टेन स्क्वायर बटे वन प्लस टेन स्क्वायर, और एक कास दो थीटा ही ऐसा सूत्र है पूरे त्रिकोणमिति में जिसके पास बहुत ज़्यादा सूत्र हैं, पाँच छः सात गो सूत्र हैं, और ज़्यादा यही कमाल करता बहुत सारे सवाल में। तो मेरा डायलॉग क्या है? कास इनवर्स और कास जब होंगे पास पास तो हो जाएंगे खलास, तो खलास हो जाएगा दोनों, बचेगा सिर्फ दो थीटा, तो y बराबर दो थीटा, ठीक है। अब क्या करेंगे, थीटा की जगह पर थीटा का मान यहाँ से निकालेंगे, यहाँ से निकालिए तो थीटा बराबर टेन बाएं पक्ष में आ जाएगा, टेन इनवर्स एक्स की पावर एन, ठीक है। तो थीटा की जगह पर ये वाला रख दीजिए, तो y बराबर दो टेन इनवर्स एक्स की पावर एन। अब आप क्या करेंगे, अवकलन करने के लिए आप स्वतंत्र हैं, आराम से अवकलन कीजिए दोनों पक्षों का, D Y by D x. अभी बात यहाँ तक मैंने अवकलन नहीं किया, मैंने सिर्फ त्रिकोणमिति में काम किया है। अब मैं अवकलन करूँगा differentiation, तो टेन इनवर्स एक्स की पावर वन एन का अवकलन होगा वन अपान वन प्लस इसी का स्क्वायर, तो एक्स पे घात एन का स्क्वायर करेंगे तो टू एन हो जाएगा। जैसे यहाँ पर देखिए ना, टू एन को हम ऐसे लिख सकते हैं, तो स्क्वायर और एन को ऐसे भी तो लिख सकते हैं, तो इस नाते मैंने डायरेक्ट लिख दिया।
इंटू यक्स की पावर एन का दोबारा avkalan होगा। तो यक्स की पावर एन का avkalan तो avkalan का पहला सूत्र है, बोहनी उसी से होता है, शुरुआत उसी से होता है, बोहनी उसी से होता है, होता है ना। तो यक्स की घात एन का क्या होता है, एन एक्स की पावर एन माइनस वन बस। अब दो का वन का इसका इसका आपस में गुणा, तो d y by d x बराबर टू एन एक्स की पावर एन माइनस वन बटे वन प्लस एक्स की पावर टू एन, ये हमारा आंसर है। तो किसको किसको समझ में आया वो comment में लिखेगा, जिसको जिसको नहीं आया वो comment में अपनी राय या सुझाव का तरीका लिखेगा, मैं उसके हिसाब से अगली वीडियो पेश करूंगा। और स्क्रीनशॉट लेने की इच्छा है तो मैं किनारे हो जाता हूं, स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए, ठीक है। और ये सवाल यहीं पर होता है ख़त्म। लेकिन एक बात याद रखना, वो फ़ोन नंबर भी तुम सेव कर लेना अपने मोबाइल में, क्योंकि गणित में जब विपत्ति पड़ेगी तो मुझे याद करना, हम उस विपत्ति से निकालने का बहुत सारा उपाय रखते हैं, आपको दे दिया जाएगा, आप उसके सहारे math में अच्छे नंबर पा जाएंगे। बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.